साथियों, 2014 नवंबर में आस्ट्रेलिया के शहर ब्रिस्बेन में नौवा जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन हुआ था वहां हमारे प्रधान मंत्री शी नरेंदर मोधी जी ने भाशन दिया और जी ट्वेंटी को कहा कि अंतर राश्ट्रिय सहयोग होना चाहिए काले धन से लड़ने के खिलाफ, काले धन इकटा करने वालों के खिलाफ, मनी लॉन्डरिंग के खिलाफ जो काले धन को सफेद करते हैं उनके खिलाफ जो शेल कंपनिया हैं दुनिया भर में उनके खिलाफ जो टैक्स मुक्त जगए हैं टैक्स एवन जो हैं उनके खिलाफ हमारे प्रधान मंत्री ने अपनी बुलुंद आवाज उठाई और मांग की कि जी ट्वेंटी को इस विचेफ पर नित्वी को दिखानी की जरूरत है अगले हफ़ते नौ तारीक को यानि की आज से नौ दिन बाद नई दिल्ली में अठारवा जी ट्वेंटी स्षिकर अठारवा पहला नहीं दूसरा नहीं दस्वा नहीं अठारवा जी बीस सिकर सम्मेलन होने वाला और आज सभी अकबारों में अमरीका के अकबार इंग्लेंड के अकबार हमारे देश के अकबारों में खुलासा हुआ है जिस तरीके से एक प्रधान मंत्री के चहीते दोस्त प्रधान मंत्री के पसंदीदा उद्योक पती पुंजी पती ने शेल कंपनियों का इस्तेमाल किया है सेवी के सारे नियमों का उलंगन हुआ है यह सब खुलासा आज अकबारों में है मैं इस पर ज़्यादा नहीं कहूंगा अभी पांच बजे को राहुल गांदी जी आपको संभोजित करेंगे विस्तार से राहुल जी इसके बारे में आपसे बाचीत करेंगे आज शाम पांच बजे मैं बस यही कहूंगा कि 28 जैन्वरी से लेकर 28 मार्च दो महिने में कॉंग्रेस पार्टी ने प्रधान मंत्री से सो सवाल पूछे ये हम अडानी के हैं कौन श्रिंखला है हमने ये सवाल उठाए रोज हम तीन सवाल उठाया करते थे आप देख रहे हैं पीछे मेरे पीछे आप देख रहे हैं हम अडानी के हैं कौन अंग्रेजी में और हिंदी में और अलग-अलग भाशाओं में ये छपा गया सो सवाल हमने पूछे प्रदान मंत्री से हमने प्रदान मंत्री को कहा माननिय प्रदान मंत्री जी चुप्पी तोड़िये और हमने एक ही मांग की कानूनों का उलंगन हुआ है निवेश में पारदर्शता नहीं है शेल कंपनियों का भारी इस्तिमाल किया गया है बीस हजार करोर रुप्या जो ये अडानी के शेल कंपनियों में पाए गए है इसके असली मालिक कौन है इसकी कोई जानकारी नहीं है हमने सौ सवाल पूछे राहुल जी ने साथ फेबरिवरी को लोकसभा में अपने भाशन दिया और आप जानते हैं वो भाशन दिने का एक नतीजा है बीस दिन बाद उनका डिस्कौलिफिकेशन हो गया लोकसभा से ये बहुत गहरा मामला है ये अडानी का मामला नहीं है ये मोडानी का मामला है प्रधान मंत्री और अडानी के बीच में क्या रिष्टा है ये असली मुद्दा है मैं ज्यादा और कुछ नहीं कहूंगा आज सुबह पांच बजे को राहुल जी जिनोंने पिशले एक साल से सवाल उठाया है संसत के अंदर उनको भुगतना पड़ा चार मेने के लिए वो डिस्कौलिफाई हुए और हमने हमारी पार्टी ने हमारे पार्टी के मंच से सौ सवाल उठाये और एक ही मांग की और आज मैं वो मांग धोराता हूं कि जेपीजी का गठन होना अनिवार्य है अगर आप सच्चाई जानना चाहते हैं अगर देश को सच्चाई जाने की इच्छा है हकीकत क्या है रास क्या है एक मात्र रास्ता जेपीजी का रास्ता है तो आज भी हम जेपीजी की मांग धोराते हैं आज का जो बड़ा खुलासा हुआ है फिर एक बात यही सावित करता है कि हमारे संस्का नाकाम हुआ है नियमों का उलंगन हुआ है आंक खुला है और कानून का उलंगन हो रहा है नाप के नीचे कानूनों का उलंगन हो रहा हा सरकार की पूरी जानकारी उने के बावजूद यह उलंगन हो रहा तो सिरफ एक ही मांग है JPC का गठन होना ज़रूरी है अब भी वक्त है कि JPC का गठन हो और जान चुरू हो और डीटेल इसके बारे में राहूल जी आपसे पाँच बजे को बाच्शीत करेंगे। त्रीक है। पाँच बजे। पाँच बजे। पाँच बजे।